हार्ट अटैक कितनी उम्र में आता है? हार्ट अटैक पहले बड़े बूढ़ों की बीमारी मानी जाती थी, लेकिन अब इसके चपेट में 30 से 40 साल के उम्र वाले भी युवा आ रहे हैं। हर पांच में से एक पेशेंट की उम्र 40 साल से कम होती है। आज से कुछ साल पहले 40 साल के मरीज को दिल का दौरा पड़ता था। भारत में मौत का नंबर एक कारण क्या है? विश्व स्तर पर हृदय रोग मृत्यु का शीर्ष कारण है। मानचित्र में हम दुनिया भर में हृदय रोगों से मृत्यु दर देखते हैं। भारत में लगभग 10% मौतें सडन कार्डियक अरेस्ट के कारण होती हैं, जो दुनिया में मौत का सबसे आम कारण भी है। कार्डियक अरेस्ट हार्ट संबंधित काफी खतरनाक स्थिति है। इस स्थिति में हार्ट काम करना बंद कर देता है और इंसान की मौत हो जाती है। हार्ट अटैक से मौत कैसे होती है? जब हमारे दिल में खून का फ्लो कम हो जाता है या उसमें किसी तरह की रुकावट आ जाती है, तब हार्ट अटैक आता है। इसे दिल का दौरा आना भी कहा जाता है। धमनियों में फैट या कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की वजह से खून ब्लड के फ्लो में रुकावट आ सकती है। हार्ट अटैक की वजह से कई लोगों की मौत होने के मामले भी सामने आते रहते हैं। सबसे ज्यादा हार्ट अटैक कब होता है? सुबह के समय डेड सेल्स अधिक होती हैं। रिसर्च में सामने आया कि सुबह तीन से चार बजे और उसके बाद होने वाले हार्ट अटैक अन्य समय की अपेक्षा अधिक खतरनाक होते हैं। अचानक क्यों आ जाता है heart attack? हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी ये एक मेडिकल कंडीशन है। यह एक अनुवांशिक बीमारी है। डॉट इस कंडीशन में अक्सर खेलते हुए, जिम करते हुए कार्डियक अरेस्ट से युवाओं की मृत्यु हो जाती है। ये एक ऐसी स्थिति है जो हृदय की मांसपेशियों को मोटा कर देती है। आमतौर पर खराब लाइफस्टाइल के कारण ऐसा होता है। हृदय की मोटी हुई मांसपेशियां हृदय के लिए रक्त पंप करना कठिन बना सकती है। हृदय चैम्बर की दीवारें मोटी और कठोर हो जाती है, जिससे रक्त की मात्रा कम हो जाती है। हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी HCM कंडीशन वाले कुछ लोगों में लक्षण नहीं होते हैं, जबकि कुछ लोग एक्सरसाइज के दौरान लक्षण महसूस कर सकते हैं। कुछ लोगों में लक्षण तब दिखाई देते हैं जब ब्लड वेसल पहले से मोटी हो चुकी होती है। आमतौर पर उन्हें सीने में दर्द या शारीरिक परिश्रम के साथ बेचैनी होती है। हार्ट बीट असामान्य हो जाती है। जरूरत से ज्यादा थकान विकसित होती है और वो बेहोश हो जाते हैं और कहीं गिर जाते हैं। लेकिन हर बार हार्ट अटैक के लिए जीन जिम्मेदार नहीं होता हैं, इनके और भी कारण हैं। क्या होता है जब आपका दिल रुक जाता है?
जब हृदय रुक जाता है तो ऑक्सीजन युक्त रक्त की कमी से मृत्यु या स्थायी मस्तिष्क क्षति हो सकती है। वयस्कों में कार्डियोपल्मोनरी गिरफ्तारी के विभिन्न कारण हैं। कुछ सबसे सामान्य कारण हैं निम्न ऑक्सीजन स्तर, गंभीर इलेक्ट्रोलाइट असामान्यताएं, फेफड़े में रक्त का थक्का, फुफ्फुसीय अंत शल्यता, हृदय में रक्त का थक्का, दिल का दौरा, कुछ दवाएं या कुछ अनियमित हृदय ताल। क्यों होता है हार्ट अटैक का खतरा? डायबिटीज। डायबिटीज अब शुरुआती दिल के दौरे के लिए एक प्रमुख जोखिम कारक के रूप में उभर रहा है। अगर आपको डायबिटीज है तो आपको हृदय रोग विकसित होने की संभावना उन लोगों की तुलना में चार गुना अधिक है जिन्हें ये नहीं है। यह एक फैक्ट है कि हाई ब्लड शुगर लेवल आपके रक्त वाहिकाओं को नुकसान पहुंचाता है। बदले में धमनियों में वसा के जमाव की संभावना बढ़ जाती है। डायबिटीज के रोगियों में high blood pressure, high cholesterol जैसे अन्य बीमारी होने की भी संभावना होती है। उच्च रक्तचाप आजकल बुजुर्गों से ज्यादा युवाओं में हाई ब्लड प्रेशर की समस्या देखने को मिल रही है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से हृदय की मांसपेशियों मोटी हो जाती है और ये ठीक से काम नहीं कर पाता। ये ब्लड वेसल को भी नुकसान पहुंचाता है और इस प्रक्रिया में दिल का दौरा पड़ने का खतरा बढ़ जाता है। मोटापा वैसे आप स्वस्थ हो सकते हैं, लेकिन आपका वजन ज़रूरत से ज़्यादा है तो आप अपने सभी अंगों पर ज़्यादा काम करने का दबाव डाल रहे हैं। इसमें आपका दिल भी शामिल है। आप ज़्यादा मोटे इसलिए हो जाते हैं क्योंकि आप फास्ट या प्रोसेस्ड फूड खाने के आदी हो जाते हैं। अगर आपको लगता है कि आप रेडी टू ईट या प्रीमेड मिली पैकेज का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये आपके घर का खाना नहीं है। इसमें भी ट्रांस फैट, शुगर और अतिरिक्त नमक होता है, जो रक्त वाहिकाओं में घनत्व वाले लिपोप्रोटीन या खराब कोलेस्ट्रॉल के जमाव को तेज करने के लिए जिम्मेदार हुए हैं। कोशिश करें कि फाइबर युक्त फल और सब्जियां के थाली का बड़ा हिस्सा हो। स्मोकिंग युवा वयस्कों में दिल का दौरा पड़ने के लिए सिगरेट प्रमुख जोखिम कारक हैं। डॉट धूम्रपान न करने वालों की तुलना में एक दिन में एक पैक धूम्रपान करने से दिल का दौरा पड़ने का खतरा दोगुना हो सकता है। डॉट सिगरेट के धुएं में रसायन रक्त को गाढ़ा करते हैं और धमनियों के अंदर थक्के बनाते हैं। जिम और एक्सरसाइज भी जिम्मेदार। ज्यादातर लोगों को लगता है कि वो अपने शरीर को शेप में लाने के लिए जिम जा रहे हैं, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि बहुत सारे जिम ट्रेनर क्वालिफाइड नहीं होते हैं। उन्हें हेल्थ कंडीशन और एक्सरसाइज के रूटीन के बारे में जानकारी नहीं होती है। वो हर दिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा जिम करने की सलाह देते हैं, जो आपके लिए सही नहीं है। डॉट इसके अलावा आपको कई सारे प्रोटीन लेने की सलाह देते हैं, जिसमें शुगर, सैचुरेटेड फैट और भी कई ऐसे टॉक्सिन होते हैं जो आपके दिल के दौर के लिए जिम्मेदार होते हैं।
हार्ट ब्लॉकेज के शुरुआती लक्षण क्या हैं? ऐसा होने पर आपका दिल या तो धीमी रफ्तार हार्ट ब्लॉकेज सिम्टम्स से धड़कने लगता है या फिर हार्ट बीट स्किप हो जाता है। Second degree heart blockage symptoms के लक्षण: बेहोशी, चक्कर जैसा लगना, सीने में दर्द, थकान महसूस होना, सांस का सही तरह से ना आना, तेजी से सांस लेना, मतली। मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे दिल का दौरा पड़ रहा है? ये हैं हार्ट अटैक के सामान्य लक्षण। दिल का दौरा पड़ने के सामान्य लक्षणों में सीने में दर्द, बेचैनी या सीने में जकड़न, सांस लेने में तकलीफ, गर्दन, पीठ, बाह या कंधे में दर्द, जी मिचलाना, सिर घूमना या चक्कर आना, थकान, सीने में जलन, अपच का एहसास, ठंडा पसीना आना शामिल हैं। हृदय रोग किसकी कमी से होता है? यदि आपके शरीर में विटामिन डी की मात्रा बहुत कम है तो इससे हृदय संबंधी रोगों के होने का खतरा बढ़ सकता है। कौन सी चीज खाने से हार्ट अटैक आता है? केक, बिस्किट, चिप्स। इनमें मैदा, चीनी व अनहेल्दी चीजें भारी मात्रा में होती है। ये चीजें हार्ट अटैक के खतरे को बढ़ा सकती हैं। अतिरिक्त वसा, तले हुए खाद्य पदार्थ, अंडे और अंडे के व्यंजन, अंग मांस, प्रसंस्कृत मांस और शक्कर युक्त मीठे पेय, कम वसा वाले उत्पाद, वसा रहित भोजन और ताज़ा खाद्य पदार्थों जैसे स्वस्थ विकल्पों के साथ बदलना चाहिए। हार्ट अटैक ना आए इसके लिए क्या करें? वजन कंट्रोल में रखें, संतुलित आहार खाएं, अतिरिक्त फैट बटा तेल बटा मांस से बचें, हरी सब्जियां, फल, नट्स, मछली अपनी डाइट में शामिल करें। धूम्रपान और शराब के अधिक सेवन से बचें। अपने ब्लड प्रेशर, ब्लड शुगर के स्तर और कोलेस्ट्रॉल को सामान्य रखें। कौन सा फल खाने से दिल मजबूत होता है? फ्रूट्स फॉर हेल्थी हार्ट दिल की एक एक नस को साफ मजबूत बनाते हैं। छह फल, डॉक्टर ने माना कम होगा हार्ट अटैक का खतरा। संतरा। संतरे में कोलेस्ट्रॉल से लड़ने वाले फाइबर पेक्टिन होते हैं। ब्लूबेरी, केला, सेब, पपीता, ब्लैकबेरी। क्या लहसुन हार्ट ब्लॉकेज के लिए अच्छा है? ये न केवल नसों की ब्लॉकेज को खत्म करता है, बल्कि ये खून में थक्कों को बनने से रोकता है। जिन्हें खून के गाढ़े होने की समस्या होती है, वे अगर अंकुरित लहसुन खाना शुरू कर दें तो ये समस्या दूर होने लगेगी। अंकुरित लहसुन में नाइट्राइट्स भी होते हैं, जो धमनियों को फैलाने या चौड़ा करने में मदद करता है। शोध से पता चला है कि प्रतिदिन लहसुन की आधी से एक कली किसी व्यक्ति के कोलेस्ट्रॉल के स्तर को लगभग 10% तक कम कर सकती है।
यह प्रतिदिन तीन से छह ग्राम लहसुन के बराबर है। कौन सा खाना हार्ट अटैक का खतरा कम करता है? हृदय रोग को रोकने के लिए सबसे अच्छा आहार वह है जो फलों और सब्जियों, साबुत अनाज, नट्स, मछली, पोल्ट्री और वनस्पति तेलों से भरपूर हो। मॉडरेशन में शराब शामिल है, अगर बिल्कुल भी, और लाल और प्रसंस्कृत मांस, परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट, अतिरिक्त चीनी, सोडियम और ट्रांस युक्त खाद्य पदार्थों के साथ खाद्य पदार्थों पर आसानी से चला जाता है। अभी के लिए इतना ही, आगे हम आपको इससे अधिक जानकारी देंगे। तब तक के लिए हम आपसे विदाई लेते हैं, लेकिन एक बात, सब्सक्राइब करें pathology laboratory चैनल को, कमेंट में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।